रुखसरपणी चुटली ना पांच मात अबकानू मद्धान विश्मी में ये थावानू छे आ दर्मियान केंद्रे ग्रीमंत्री अमिज साय के इंटर्वी माँ खुली ने बात करेती ताजे तर्मा जारे त्यामने अनामत ने लेने सुसेल मुड़िया पर चाली रेली अटकल पुछों माव्यू त्यार हमिज साय कहूं के जहां सुधी बाज़ अपनों एकपन सांसाच चे त्यां सुधी SCST अने OBC माटे अनामत ने कोई हाथ पन नहीं लगावी शुके नरंदर मोधी करता SCST अने OBC ने अनामत नों मोटा समर्थक कोईज न थी केवाता उत्तर दक्सिल बारत विबाजित करवानी वाद करिया थी और कॉंग्रेस पार्टी आ वात नों इनकार करती न थी देशनी जन्ताय विचारू जुए के कॉंग्रेस पार्टी नों एजेंडा शुम शे पांच राजियो किरण तब मिलनाडू आंधरपदेस तेलंगणा ने करनाटक नों समावेशकरी ने भाजप आज कुली माँ सवती मोटी पार्टी वनवा जेरी छे दिल्ली ना मुख्यमंती अर्विंद केजरिवाल ना वजगड़ा ना जामी नंग चुटनी प्रचारंगे केंदरी गिरीमंतरी अमिद साय कहुँ एक बद्दा तरी कहुँ मानूचू के अर्विंद केजरिवाल जयापन जशे त्या दारूनों कवभान जवा मडशे त्या ना थी मोटी सुप्रीम कौर्ट नी आउमानना कशू होई ने सके सुप्रीम कौर्ट जीतन आरना आदारे गुनानों निने करशे आप इसको दुश्प्रचार कह दीजिए मिसिंफरमेशन डिसिंफरमेशन या फिर सिलेक्टिव इन्फरमेशन ये बिलकुल गाहों तक पहल गया है वाट्सैप के जरिये कि रेजरेशन हट जाएंगे मुस्लिम रेजरेशन आ जाएंगे ये सब इट स्प्रेट बरी दिखें ऐसा है आप सिर्व वाट्सैप और चैनल देखती हैं हम लोग लाखो किलोमेटर टूर करकर करोड़ों लोगों का जन संपर करते हैं वो आपको दिखाएने पड़ता है बड़ी दुर्भाग्या की बात है हमने इस बात को पूरी तरह से मजबूती के साथ रिजर्वेशन को कोई हाथ नहीं लगा सकता और नरेंद्र मोदी से बड़ा सी स्टी ओबी सी रिजर्वेशन का कोई समर्थक नहीं में पीसफूल पोलिंग और बंगाल में हिंसा यह हुआ है चौथे राउन में जो लोग 370 पर सवाल उठाते हैं मैं आज उनको कहना चाहत हूं कि 14 प्रत्सत वाटिंग से 40 पार कर गया इससे बड़ी कोई सफ़ड़ता 370 की नहीं हो सकती सारे एक्स्रेमिस्ट क्रूप के नेता अज जाकर पोल करें वोट किसको देना नहीं देना वह उनका अधिकार है अगर कम से कम लोकतांत्रिक प्रक्रिया का वो हिस्सा वने हैं पहले चुनाओ के भाईशकार के नारे लगते थे अज सान्ती पूर्वक कहीं एक डंड़ा भी नहीं चला एक भी रेगिंग नहीं हुई और धहर्य पूर्वक किसी भी दल का कोई फर्याद नहीं है दहिर्य पूर्वक पोलिंग हुई यह बताता है कि बदला हुआ है और मैं बताता हूँ पहली बार 40 प्रतिसत से ज़्यादा विस्ताफित कास्मिरी पंडितों ने वॉट डाले है अब तक यह आकड़ा 3 प्रतिसत से उपर कभी नहीं गया पहली बार 40 प्रतिसत कास्मिरी पंडित और विस्ताफित जो थे उन्होंने वॉट डाले है यह बताता है कि कात्म विश्वास आया है जनता के अंदर किनी अब हम डेमोकरसी के साथ जा सकते हैं केज़िवाल जी को जो इंटेरिम बेल मिला है आप इस सुप्रीम कोड के फैसले को कैसे देखते हैं देखे सुप्रीम कॉर्ट के फैसले पर मैं कोई टिपड़ी करना नहीं चाहता हूं परंतु सुप्रीम कॉर्ट के फैसले को जिस तरह से आम आदमी पार्टी कुछ मीडिया के ग्रूप्स और ज्यादा तर जन्नलिस्ट इसको केजरीवाल की विजय मान कर चल रहे हैं मैं कोडने नहीं माना फिर प्ली को मॉडिफाई किया ठीक है चलो भई है एरेस्ट रद करना छोड़ दिजे मुझे मेल दे दिजे सुप्रीम कौट नहीं माना सुप्रीम कॉट ने इतना कहा कि आपका चुनाओं के प्रचार का जो मांग है इसको आप पूरा करिए हम आपको इ चीट नहीं है चार सीट पड़ा है अभी कोट के सामने और गर उनको इतना विश्वास्ता तो सैसन कोट में कॉसिंग डालते हैं कि मेरे खिलाब चार जी गलत है उनके बाहर आने से और उनकी जो ये टीका टिपनी से इंडी अलाइंस को फाइदा हुआ है आपके नजरीय से लिए कि मैं ऐसा मानता हूं एक मत्दात है नाते कि जहां जहां वो जाएंगे सराब घुटाला याद आएगा अब फाइदा हो गया नुक्सान आप तेकर पजाब में प्रचार में जहां जहां जाएंगे सराब घुटाला ही लोगों को दिखाई देजा कई लोगों को तो बड़ी बॉटल दिखाई पड़ेगी अगर 272 नहीं आते ये तो आप सोचने को तयार नहीं लेकिन प्लान बी ज़रूर बना के चलते हैं आप प्लान बी नहीं बनाते प्लान बी तब बनाना पड़ता है जब प्लान ए में 60% से कम सब्भाव ना हूँ मैं निश्चीत रुप से मानता हूँ कि सत प्रतिसत मोदी जी प्रचंड बहुमत के साथ जीत कराएंगे पूरा देश चाहता है इस देश सुरक्सित हो ये देश समरुद हो इस देश का दुनिया में सन्मान बड़े ये देश आत्मनिर्बर हो ये देश विक्सित भारत बने और हर भारत ये चाहे गरीब से गरीब हो चाहे कितना भी धन्वान हो इस सभी मानते हैं कि दस साल में दुनिया में देश का सन्मान बड़ा है जब आप परिवारवादी पार्टी के बारे में कहे रहे थे अब NC और PDP जो है इनके नेता तो आएंगे ही जीत कर आएंगे आपने कहा था कि कश्मीर में ये लोग नहीं आएंगे मुझे लगता है परिवर्थन होगा दिखे ये पूरे इंडी एलाइंस का गैरेक्टर एक प्रकार से कही न कहीं मिला जुला है इसलिए इनका जमगट बना है सारी पार्टिया परिवारवादी हैं सारी पार्टिया कहते हैं हम 370 वापिस लाएंगे सारी पार्टिया कहते हैं कि हम त्रिपल तरलाग चाहते हैं सारी पार्टिया कहते हैं कि हम UCC का विरोध करेंगे सारी पार्टिया C.E.A. का विरोध करती और सारी पार्टिया ब्रष्टाचार में आकंठडू भी हुई है तो इंडी एलाइंस का एक कल्चर कॉमन है इस सारी चीजे ब्रेकेट के बार ब्रेकेट में सारी पार्टिया आए अब देश की जनता नेताई करना है कि 12 लाग करोड के गपले गोटाने ब्रष्टाचार करने वाली इंडी एलाइंस चाहिए या जिस पर अभी तक 25 पैसे का भी आरोप नहीं है तेई साल मुख्य मंत्री पिदान मंत्री रहते हुए भी ऐसे नरेद्र मुदी चाहिए तो देश की जनता नेताई करना है ये जो 400 पार का जो नारा था क्या आपको लगता है वो भारी पड़ा है क्योंकि 400 पार जो है उसकी वज़े से बहुत सारी अटकले लगी थी कि सम्विधान बदल देंगे ताना शाहिए आ जाएगी निश्ची तुरूप से नहीं सम्विधान बदलने जितना बहुमत हमारे पास दस साल से है आप क्या मानती है कि राहूल बाबा एंड कंपनी बोलेगी और देश मान लेगा देश नहीं हमें बहुमत दिया है देश की जनता को मालूम है कि मोदी जी के पास दस साल से जान बदलने के लिए परियाप्त बहुमत है हमने कभी यह अफरोट नहीं किया हां हमें 400 सीट जरूर चाहिए कि देश में रादनीती में स्थीरता लानी है 400 सीट जरूर चाहिए क्योंकि भारत की सिमाओं को चौक चौबंद और सुरक्सित रखना है 400 सीट इसलिए चाहिए कि देश को दुनिया में तीसरे नंबर का अर्थतंत्र बनाना है 400 सीट इसलिए चाहिए कि जो थोड़े बचे कुछे गरिबों को अभी लाब मिलना बाकी है वो काम भी हमने पूरा करना है हमें 400 सीट इसलिए चाहिए कि अभी भी हर गर में सुद्ध पीने का पानी पहुच सीट इसलिए चाहिए कि हर सत्तर साल से ज्यादे आईवाले व्यर्ति को पांच लाग तक का मुप्त इलाज हम देना चाहते हमने 400 सीट का दस साल में क्या उपयोग किया धारा 370 हटाई त्रिपल तलाक हटाया राम मंदिर बना और कॉमन्ट सिविल कोड इसी सी लेकर हम आए हमने 400 सीट हमारी नहीं थी मगर परियाप्त बहुमत था इसका उपयोग हमने समविदान सभाने जो देश को वादे किये थे वो सारे वादे पूरे करने में तो वो 272 से भी हो सकता था 400 मतलब आपने जब 400 किया तो इट लुक लाइक कोई बड़ा कदम उठाना है बड़ा कदम उठाने के लिए 400 की जरूरती नहीं है अभी हम उठा सकते मैं यही कहता हूं आपको परन्तु 400 सिट कोई भी व्यक्ति अपने काम का एक्सपांशन नहीं करेगा क्या भारतिये जनता पार्टी अपने एक्सपांशन नहीं करेगी दिखे बहुमत का दूरूपयोग का इतियास मेरी पार्टी का नहीं है बहुमत के दूरूपयोग का इतियास इंदिरा गांदी के समय में कॉंग्रेस ने किया था आर्टिकल चेंज कर दिये लोग सवा को एक्स्टेंड कर दिया इमर्जंसी डाल दी और कोई भी कारण के बगर सवा लाक लोगों को जैल के अंदर 19 मेहनों के लिए ठूस दिया हमने कभी इसका बेजा उपयोग नहीं किया है और ना कोई राहूल बाबा को इतनी गंभीरता से लेता है सिवा आपके पर दर्क्षिन के कई राज्यों में जो पांच राज्य चुनाफ पूर्ण हो गए महाँ पर वहाँ पे तो कई पॉलिटिशन जो कहते हैं कि मोदी जी नहीं चाहिए साउथ जो है वो अलग राज्य है अलग अलग स्टेट है अलग कंट्री महसूस करते हैं वो कि अगर कोई कहता है कि यह अलग कंट्री है तो बहुत अब्जेक्सनेबल हैं के टी आर ने कहा है डीके शिव कुमार के भाई मैं आपको बताता हूं इस देश को अब कभी भी इस देश का विभाजन नहीं हो सकता कॉंग्रेस पार्टी ने एक बड़े नेता ने कह दिया कि उत्तर भारत दक्सिल भारत का विभाजन करो और कॉंग्रेस पार्टी इसको डिनाइ नहीं करती अपने आपको यह स्ट्रेट्मेंट से अलग नहीं करती देश की जनता को सोतना चाहिए कि कोंग्रेस पार्टी का इजणडा क्या है मगर मैं आपको परिणाम बता देता हूं किरल, तमिलनाड, आंद्र, तिलंगाना और करनाठा ये पांच राज्य मिलकर सबसे बड़ा दल इस चुना में अकेली भारतिय जनता पार्टी बनने जा रही एंडिये ने